तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर इंटरनेशनल लिटरेसी डे आखिर कब मनाया जाता है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं इंटरनेशनल लिटरेसी डे के बारे में। तो दोस्तों, यह वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। अभी आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर when is International Literacy Day celebrated, यानी अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आखिर कब मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस एक ऐसा दिन होता है जिसको हर वर्ष मनाया जाता है। इस दिन को सितंबर के महीने में मनाया जाता है। जब 8 सितंबर का दिन होता है तो उस दिन को इंटरनेशनल लिटरेसी डे के रूप में उस दिन को मनाया जाता है। इस दिन को मनाने से पहले सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि साक्षरता क्या होती है, यानी साक्षरता का आखिर क्या मतलब होता है। तो साक्षरता जो शब्द है वो साक्षर से बना है, जिसका जो अर्थ होता है वो पढ़ने और लिखने में सक्षम है। तो दुनिया भर में हर वर्ष हर वर्ग के अपने नागरिकों तक शिक्षा के प्रचार प्रसार के उद्देश्य से हम इंटरनेशनल लिटरेसी डे मनाते हैं। तो सबसे पहली बार जो इंटरनेशनल लिटरेसी डे था उसे 8 सितंबर 1966 को मनाया गया था। तो अंत में दोस्तों मैं आपको इतना बताना चाहता हूं कि हम इंटरनेशनल लिटरेसी डे हम हर वर्ष मनाते हैं, जो कि 8 सितंबर को हर वर्ष आता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपसे इंटरनेशनल लिटरेसी डे के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।